नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो, जैसा कि आप सभी लोगों की रिक्वेस्ट थी, हम लोग oceanography की सीरीज को दोबारा से रिज्यूम कर रहे हैं, जिसमें कि हमने फिलहाल केवल ओशन करंट्स के ऊपर चर्चा को किया हुआ है। नाउ उसी सीरीज को रिज्यूम करते हुए आज के इस लेक्चर नंबर फाइव में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं regarding the very very important and crucial topic of vertical and horizontal temperature distribution of oceans. मतलब कि ओशियानिक वाटर में बेसिकली जो टेम्परेचर का डिस्ट्रीब्यूशन है उसको हम लोग दो तरीकों से समझते हैं और पढ़ते हैं। One is the vertical distribution and second is the horizontal distribution. In fact आज के इस लेक्चर में इसी के ऊपर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि आखिरकार इस टॉपिक को पढ़ा क्यों जाता है, टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन क्यों इंपॉर्टेंट है। सेकंड डिस्कस करेंगे कि आखिरकार ओशंस में जो सोर्स ऑफ हीट है वो कहां से आती है, एंड इसी के साथ संबंधित जो इसका तीसरा विषय है दैट इज फैक्टर्स जो कि टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन को अफेक्ट कर सकते हैं। For example oceanic currents affect कर सकते हैं, सैलिनिटी का इंपैक्ट आ सकता है, जो दूसरी चल रही जो परमानेंट विंड्स हैं उनका इंपैक्ट आ सकता है, वगैरह वगैरह। तो वो सब चीजों की चर्चा करेंगे। And finally we will move on to the most important part of this lecture, जहां पर हम लोग horizontal distribution and vertical distribution of temperature in oceanic water की चर्चा करने वाले हैं। सो आइए शुरू करते हैं। बताना चाहूंगा कि वैसे तो ये लेक्चर जीएस Geography के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये जो हमने टॉपिक कवर किया हुआ है, यदि आप लोग का Geography वैकल्पिक विषय है, ऑप्शनल सब्जेक्ट है, तब भी आप इसको रेफर कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं, इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों कल मॉर्निंग में Geography का Samudra Manthan आपके लिए आयोजित किया गया है। अगर आपने एनरोल नहीं किया है तो प्लीज एनरोल कीजिए। मॉर्निंग टेन थर्टी पे आपके लिए हम लोग ये टेस्ट लेकर आ रहे हैं। थर्टी मिनट्स में आपको ट्वेंटी फाइव एमसीक्यूज अटेम्प्ट करने हैं। ये दोनों हिंदी और अंग्रेजी में अवेलेबल करवाए गए हैं। टॉप रैंकर्स को काफी सारे अमेजॉन के गिफ्ट वाउचर्स जीतने का मौका भी मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों हम लोगों ने आपके लिए जो Agnipath बैच को प्लान किया है वो बेसिकली 16 जून से, आज से बेसिकली एक हफ्ते के अंदर अंदर शुरू होने वाला है। एनरोल नहीं किया है तो एनरोल कर लीजिए। इसका जो टोटल कॉस्ट है that is only and only eight thousand rupees. ये दोस्तों इंडिया में मिलने वाला सबसे अफोर्डेबल कॉम्प्रिहेंसिव UPSC सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी का बैच है और इसमें आपको मेरे द्वारा फिजिकल Geography की कंप्लीट क्लासेस देखने को मिलने वाली हैं। I will be teaching you climatology, oceanography, geomorphology and इसके बाद इंडियन Geography, उसके बाद फिर साइंस एंड टेक, ये सभी की सभी चीजें मैं आपके लिए पढ़ाने वाला हूं। ध्यान रखिए, एनरोल करते टाइम आपको मेरा कूपन कोड ANIUPSC इस्तेमाल करना है। बाय द वे एक स्पेशल ऑफर चल रहा है जिसमें कि आप एनसीईआरटी का कॉम्बो ले सकते हैं along with the Agnipath batch, जो कि मात्र दस हजार में अवेलेबल करवाया गया है। इसका प्राइस पहले बारह हजार था, उसको और गिरा करके दस हजार कर दिया गया है और ये भी आपको तभी मिलेगा अगर आप लोग मेरा कोड ANIUPSC इस्तेमाल करते हैं। हिंदी बैच भी अवेलेबल है जो कि पंद्रह जुलाई से स्टार्ट होगा, इसको भी जाकर के आप लोग चेकआउट कर सकते हैं।
ऑल राइट, सबसे पहले अगर हम लोग बात करें कि आखिरकार टेम्परेचर ऑफ ओशियानिक वाटर पढ़ना इंपॉर्टेंट क्यों होता है। देखिए, टेम्परेचर ऑफ ओशियानिक वाटर पढ़ना इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है बिकॉज हमें ओशन में बहुत सारे मरीन ऑर्गेनिजम्स देखने को मिलते हैं। तो अगर आप देखें तो ओशन में एक तो आपका सरफेस हो गया, ये ओशियानिक सरफेस हो गया, और उसके बाद ओशन की गहराई में भी हमें अलग-अलग हाइट्स पे, अलग-अलग डेप्थ पे हमें अलग-अलग मरीन ऑर्गेनिजम्स देखने को मिल जाते हैं। तो ये जो टेम्परेचर है ये बेसिकली इन ऑर्गेनिजम्स को भी अफेक्ट करता है और ये अलग-अलग डेप्थ पे मिलने वाले ऑर्गेनिजम्स को भी अफेक्ट करता है। सो इसीलिए टेम्परेचर को समझना, टेम्परेचर की स्टडी करना काफी रेलेवेंट बन जाता है। इतना ही नहीं, सेकेंडली अगर बात करते हैं तो कोई भी, मान लीजिए कोई भी आपका कॉन्टिनेंट है, कोई भी आपका लैंड सरफेस है, फॉर एग्जांपल अगर मैं ये आपके लिए ड्रॉ कर दूं कि ये मान लीजिए आपका नॉर्थ अमेरिका का कॉन्टिनेंट है, तो यहां पर क्या है ना कि जैसे जो ये वाला पार्ट है, जो ये वाला पार्ट जो कि बिल्कुल कोस्टल एरिया है, यहाँ पर तो आपका पैसिफिक ओशन देखने को मिल जाता है। ये वाला जो कोस्टल एरिया है, यहाँ पर जो वेदर कंडीशंस बनते हैं, यहाँ पर जो क्लाइमेटिक कंडीशंस बनते हैं, उनके अंदर भी टेम्परेचर ऑफ ओशियानिक वाटर की काफी बड़ी भूमिका हमें देखने को मिलती है। ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा आगे जाकर कि एग्जैक्टली भूमिका कैसे देखने को मिलती है। तो ये वाला जो यहाँ पे मिलने वाला आपको क्लाइमेटिक वेदर कंडीशंस है और यहाँ पे मिलने वाले जो आपको बायोडाइवर्सिटी है वो भी यहाँ के टेम्परेचर से काफी ज्यादा प्रभावित होते हैं। सेम आप देख सकते हैं कि इंडिया के केस में भी जो आपका वेस्ट कोस्ट है या फिर जो आपका ईस्ट कोस्ट है, यहाँ पे अरेबियन सी है, यहाँ पे बे ऑफ बंगाल है, तो वहां पर भी इन इलाकों का भी जो टेम्परेचर और वेदर क्लाइमेटिक कंडीशंस है वो भी आसपास की लगने वाली जो समुद्र है उनसे अफेक्ट होता है। तो बिकॉज ऑफ दीज रीजंस हम लोग टेम्परेचर को बेसिकली स्टडी करते हैं। That is why the study of temperature of oceanic water and उसकी वेरिएबिलिटी के पैटर्न्स जो हैं वो काफी ज्यादा अहम, काफी ज्यादा सिग्निफिकेंट बन जाते हैं। नाउ बात करते हैं कि ओशंस के अंदर सोर्स ऑफ हीट बेसिकली कहां से आता है। देखिए, ओशन के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ हीट है, जो कि इनफैक्ट जमीन पर भी यही होता है, लैंड पर भी यही होता है, वो है सन से आने वाली इंसोलेशन। जो इंसोलेशन है that is the most important source of heating of oceanic water. और भी कुछ माइनर सोर्सेज होते हैं जैसे कि पानी के नीचे होने वाले कुछ वॉल्केनिज्म, उसके बाद प्रेशर हुआ, फ्रिक्शन जो कि पानी के ऊपर जब, अ, हवाएं चलती हैं, जब विंड्स चलती हैं तो पानी के स-, अ, सतह के साथ उनकी जो फ्रिक्शन होती है उससे भी कुछ गर्मी जनरेट होती है। जो विंड्स होती हैं, ओशियानिक करंट्स, कुछ गर्म ओशियानिक करंट्स होते हैं जो कि पानी को गर्म करते हैं। लेकिन अल्टीमेटली ये सारे के सारे फैक्टर्स बहुत ही छोटे फैक्टर्स माने जाते हैं in comparison to the main and the most important factor जो कि सोलर इंसोलेशन का है। मतलब कि सन से आने वाली जो इंसोलेशन है यही सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है ये बताने के लिए कि आपका ओशंस के अंदर जो हीट है वो कहां से आ रही है। यहां पर कुछ कुछ केस में अगर आप सोचें तो नीचे जो जैसे धरती के अंदर से भी हमें हीट देखने को मिलती है, बिकॉज आपको मालूम होगा जी क्रस्ट जो होता है उसके अंदर से भी हमें गर्मी देखने को मिलती है, लेकिन ओशन के केस में जो क्रस्ट है वो अगेन आप जानते हैं कि वो काफ़ी थिन होता है, जिसकी वजह से वो ज़्यादा यहाँ पर हमें हीट देखने को नहीं मिलती है। तब भी जो मेन सोर्स ऑफ हीट है वो बेसिकली इंसोलेशन ही देखने को मिलता है। Second important point to note, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, हमें आगे जाकर काफी सारे कॉन्सेप्ट्स भी इससे समझ आएंगे, वो ये है कि जो ओशियानिक वाटर होता है it takes more time to get heated and to cool down. ऐसा इसलिए अगर आप ओशियानिक वाटर की तुलना करते हैं with respect to the land, ठीक है, तो जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए अगेन हमने आपको अभी अभी जो दिखाया जो आपका नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट है, तो ये नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में फॉर एग्जाम्पल जो ये वाला पार्ट है, जो ये पूरा लैंड वाला पार्ट है, ये जल्दी से गर्म हो जाएगा, हीट अप हो जाएगा और जल्दी से कूल डाउन हो जाएगा। लेकिन जो इसके आसपास का ओशन का पार्ट है ये उतनी जल्दी से हीट अप नहीं होगा, उतनी जल्दी से ठंडा नहीं होगा। ऐसा क्यों होता है? बिकॉज जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है वो बेसिकली पानी की काफी ज्यादा हाई होती है। स्पेसिफिक हीट क्या कहा जाता है? More time required to heat up 1 kilogram of water compare to heating the same unit of solid at same temperature and with equal energy supply. ये बल्कि इस साल का जो प्रीलिम्स का पेपर था उसमें आपने सवाल भी देखा होगा कि स्पेसिफिक हीट को लेके क्वेश्चन पूछा गया था, और ये वही चीज है कि स्पेसिफिक हीट जो होती है वो पानी की काफी ज्यादा होती है और इसकी वजह से वो जल्दी से ठंडा और जल्दी से गर्म नहीं होता as compare to the land, जो कि जल्दी से ठंडी और जल्दी से गर्म हो जाती है। तो ये भी एक फैक्टर है जो कि हमें आगे जाकर के हेल्प करेगा इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड कि टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन बेसिकली कैसा है। Now talking about the next part, that is कौन से कौन से फैक्टर्स होते हैं जो कि टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन को अफेक्ट करते हैं। हमने आपको अभी बताया कि सबसे मेन सोर्स जो है वो इंसुलेशन होता है। तो अगर आप लोग मान लेते हैं कि ये दोस्तों धरती का गोला है, तो यहां पर आपके लिए ये मान लीजिए इक्वेटर है, तो ऑब्वियसली सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर आपका लैटिट्यूड ही होता है। मतलब कि अगर आप देखेंगे तो यहां पर 23.5 डिग्री नॉर्थ, 23.5 डिग्री साउथ तक आपका मैक्सिमम जो है वो सन ओवरहेड चला जाता है। नाउ धीरे धीरे जैसे आप ऊपर जाते रहते हैं, लैटिट्यूड से जैसे आप ऊपर जाते रहते हैं, तो आपका जो इंसोलेशन का अमाउंट है वो घटता रहता है। इंसोलेशन जो है वो लैटिट्यूड के साथ आपका घटता रहता है। जैसे जैसे लैटिट्यूड बढ़ रहा है, यहाँ पर इंसोलेशन मैक्सिमम है, यहाँ पर आप जब 66.5 डिग्री पे पहुंच जाएंगे इंसोलेशन काफी कम हो चुकी होगी। सो बेसिकली जैसे जैसे इंसोलेशन जो है वो घटता रहता है, तो सबसे एक जनरल फैक्टर जो हम देख सकते हैं वो है लैटिट्यूड का। The temperature of surface water decreases from the equator towards the poles mainly because of the decreasing amount of insolation. यानी कि जैसे जैसे आप पोल्स की तरफ जाते रहेंगे, बिकॉज इंसोलेशन आपका कम होता जाता है तो टेम्परेचर कम होता जाता है। एक तो ये फैक्टर है जो कि डिटरमाइन करता है टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन को। सेकेंड फैक्टर जो कि हमने अभी अभी डिस्कस किया था, स्पेसिफिक हीट के बारे में बात करी थी, उस चीज को समझिए। ये वाली फोटो ये आपने देख भी रखी होगी, इसमें बड़ी सिंपल सी चीज है कि देखिए ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, ये आपका जीरो डिग्री है, इक्वेटर है, ये इसके ऊपर सारा का सारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, उत्तरी गोलार्ध है। ये नीचे वाला पार्ट आपका दक्षिणी गोलार्ध है। उत्तरी गोलार्ध में आप क्या चीज नोटिस करते हैं कि जो ओशन का एरिया है वो काफी कम है। ये देखिए, ये केवल इतना ही है, ओशन का एरिया केवल इतना ही है। अगर आप देखेंगे, ये देख लीजिए, दिस इज द ओशन का एरिया। लेकिन दक्षिणी गोलार्ध में जो ओशन का एरिया है वो दोस्तों बहुत ज़्यादा है, वो बहुत ज़्यादा है। और ऑब्वियसली ऐसा इसलिए है बिकॉज दक्षिणी गोलार्ध में हमें क्या देखने को मिलता है, यहाँ पर हमारा जो लैंड सरफेस है या फिर जो कॉन्टिनेंटल मास है वो काफ़ी कम है as compare to the northern hemisphere. Now ये कैसे अफेक्ट करता है टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन को? देखिए जो ओशंस हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो ज़्यादा हीट रिसीव करते हैं क्योंकि उनका जो कांटेक्ट है वो लैंड सरफेस के साथ बहुत ज़्यादा है। इतना वाला पार्ट, ये पूरा का पूरा पार्ट लैंड के साथ कनेक्टेड है, ये पूरा का पूरा पार्ट, ये पूरा, जितनी भी बाउंड्रीज हैं ये सारी की सारी कनेक्टेड है ओशन की विद द लैंड। ये पूरा यूरोप का, ये पूरा का पूरा वेस्टर्न यूरोप, उसके बाद ये अफ्रीका, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी जितना भी एरिया है। अब ये लैंड ज़्यादा गर्म होगी बिकॉज इसकी स्पेसिफिक हीट कम है, तो लैंड जब ज़्यादा गर्म होगी तो ऑटोमेटिकली नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ज़्यादा गर्मी देखने को मिलेगी हमें ओशंस में। तो ये unequal distribution of land and water भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है to determine the temperature distribution. तो northern hemisphere is dominated by continents, whereas southern hemisphere is dominated by oceans in terms of area covered. That's why in general temperature of northern oceans is relatively more than the southern oceans. मतलब कि अगर हम लोग बात करें कि गर्मियों के टाइम पे अगर हम लोग नॉर्दर्न हेमिस्फीयर को देखेंगे और गर्मियों के ही टाइम पे अगर हम लोग सदर्न हेमिस्फीयर को देखेंगे, उनकी गर्मियों की बात कर रहा हूं, तो ज्यादा गर्म टेम्परेचर हमें पानी का नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिल जाता है। This is the second factor which determines the temperature distribution. Third factor आता है टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन के केस में प्रिवेलिंग विंड सिस्टम्स। नाउ यहां पर आपको बड़े सिंपल से उदाहरण के माध्यम से समझाया जा सकता है। देखिए विंड्स आपकी, अगर हम लोग बात करें कि एक विंड होती है जो लैंड से सी तक जाती है, एक विंड होती है जो सी से लैंड की तरफ आती है। वो वाली विंड्स जो कि ओशन से जाती हैं कॉन्टिनेंट्स की तरफ, अगेन हम लोग वही वाला एग्जांपल ले लेते हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का, सॉरी नॉर्थ अमेरिका का एग्जांपल ले लेते हैं इस तरीके से वेरी वेरी क्विकली। दोस्तों जो तो विंड्स आपकी इस तरीके से जा रही हैं, ये लैंड है, ये आप ये कॉन्टिनेंट मान लीजिए, ये ओशन मान लीजिए, जो कॉन्टिनेंट से ओशन की तरफ बेसिकली जा रही है इसको हम लोग बोलते हैं ऑफ शोर विंड्स। और जो अंदर को जा रही है, जो बेसिकली ओशन से कॉन्टिनेंट की तरफ जा रही है, इसको हम लोग बोल देते हैं ऑन शोर विंड्स। अब ऑन शोर विंड्स के केस में क्या है, onshore winds pile up the warm water near the coast और इससे टेम्परेचर बढ़ जाता है। इसमें बल्कि जो बेहतर एग्जाम्पल है वो मैं आपको देना चाहूंगा इस केस में, अगर आप लोग आ जाते हैं यहां पर, ये देखिए ये वाला जो आपका साउथ अमेरिका का कॉन्टिनेंट है, यहां पर ध्यान से देखेंगे, this is again your equator. तो देखिए जो इसमें ऑनशोर विंड्स हैं जो कि बेसिकली आपकी आ रही हैं ओशन से कॉन्टिनेंट की तरफ, इस केस में क्या हो रहा है कि जो ऑनशोर विंड्स जब ये इस तरीके से फ्लो करती हैं तो यहां पर आपका क्या होता है, कि जब ये इसकी तरफ आती हैं तो ये गर्म पानी को यहाँ पे ले आती हैं। जब ये गर्म पानी को यहाँ पे ले आती हैं, इसका सब्सिक्वेंटली हमें इंपैक्ट क्या देखने को मिलता है, यहाँ का टेम्परेचर बढ़ जाता है। मतलब कि ये वाला जो पार्ट है इसमें हमें हाई टेम्परेचर देखने को मिलेगा। नाउ ये कब होता है? ये एक एबनॉर्मल इवेंट है, ये नॉर्मली ऐसा नहीं होता, ये एल नीनो के केस में ऐसा होता है। मैंने आज मॉर्निंग में ही एक वीडियो बनाई है, आप चाहें तो उसको जाकर देख सकते हैं, जिसमें हमने नॉर्मल कंडीशंस और एल नीनो वाले कंडीशंस को एक्सप्लेन किया है। नॉर्मल कंडीशंस में क्या होता है? नॉर्मल कंडीशंस में आप देख लीजिए कि यही वाली जो विंड्स हैं ये इस तरीके से away from the coast flow कर रही होती हैं, जिसमें कि यहाँ पे लो टेम्परेचर होता है, ठीक है। और उस केस में जब ये winds away from the flow, uh, coast flow कर रही हैं तो लो टेम्परेचर यहाँ पे जनरेट करती हैं, उस केस में यहाँ का टेम्परेचर कम हो जाता है। सो अगेन जो विंड्स हैं वो भी आपकी टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन को डिटरमाइन करती हैं। हमारा इस चीज को बताने का मकसद केवल इतना ही था कि onshore winds pile up the warm water near the coast, whereas the offshore winds they drive warm surface water away from the coast, resulting in the upwelling of cold water from the below. अब ये भी देख लीजिए कि जब आपका ये आपकी ओशन है, ये आपका ओशन का सरफेस है, ये ओशन की गहराई है, अगर यहाँ से पानी हटके यहाँ को जा रहा है तो नीचे वाला पानी ऊपर आ जाएगा। इस प्रोसेस को अपवेलिंग कहा जाता है। इसको ऐसे समझ सकते हैं आप लोग कि ये देखिए, ये वाला पानी ऊपर, जब ये वाला पानी यहाँ पे हटेगा, ये वाला पानी जो है यहाँ से ड्रैग हो चुका है, तो ये वाला पानी यहाँ पे बेसिकली हमें इसकी अपवेलिंग देखने को मिल जाती है। This is what is being witnessed in the case of जब आपकी ऑफशोर विंड्स चल रही हैं। जब आपकी ऑनशोर विंड्स चल रही हैं तो उल्टा हो रहा है। ऑनशोर विंड्स के केस में क्या होता है, यही वाला पानी आपका अंदर को आ रहा है और फिर जब ये पानी अंदर को आएगा तो जो यहाँ वाला पानी था वो नीचे चला जाएगा। इसको बोल दोस्तों आप लोग डाउन वेलिंग बोल सकते हैं, हालाँकि down welling is not a proper word. Basically ये कहा जाता है कि अपवेलिंग नहीं देखने को मिल रही, पानी अंदर को आ रहा है। इस एग्जाम्पल से हमने ये समझा कि बेसिकली ये वाली जो विंड्स होती हैं ये भी आपके टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन को अफेक्ट कर सकती हैं। This becomes your third important factor. पहला लैटिट्यूड था, दूसरा unequal distribution of land and water था, तीसरा प्रिवेलिंग विंड सिस्टम्स था, एंड चौथा फैक्टर ओशियानिक करंट्स का भी है। देखिए हमने देखा कि पहले फैक्टर के अनुसार मान लीजिए हम लोग किसी लैटिट्यूड पे हैं, उस लैटिट्यूड पे फॉर एग्जांपल मैं आप यहीं पे दिखा देता हूं, ये दोस्तों पैसिफिक ओशन है। अगर आप देखेंगे तो ये ओश-, ये एशिया है, ये जापान है सारा, ये ऑस्ट्रेलिया है, ये पूरी की पूरी बेसिकली पैसिफिक ओशन है, ये नॉर्थ अमेरिका है और ये साउथ अमेरिका है। नाउ यहाँ पर आपका जीरो डिग्री है। कायदे से क्या होना चाहिए कि देखिए फॉर एग्जांपल जो ये वाला लैटिट्यूड है जो कि, अ, 25 डिग्री के आसपास लैटिट्यूड है, यहाँ पर आपका ओशन वाटर काफी गर्म होना चाहिए, ठीक है। अ, सॉरी, यहाँ पर पहुँचते पहुँचते ओशन वाटर ठंडा होना शुरू हो जाता है बिकॉज हम लोग इक्वेटर से काफी आगे आ चुके हैं। इनफैक्ट हम थोड़ा और ऊपर जाएँगे, अगर हम लोग अलास्का के आसपास पहुँच जाते हैं तो यहाँ पर पहुँचते पहुँचते तो ओशनिक वाटर और ठंडा हो जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा होता नहीं है। क्यों?
क्योंकि यहाँ पर एक ओशियानिक करंट है जिसका नाम है कुरोशियो करंट। ये कुरोशियो करंट बेसिकली क्या करता है, यहाँ से गर्म वाले पानी को उठा करके यहाँ भेज देता है। जब ये गर्म पानी को उठा के यहाँ भेज देगा तो यहाँ पर भी आपको हाई टेम्परेचर देखने को मिलेगा। यही वाली बात है। Kuroshio current on the east coast of Asia drives warm water away from the eastern Asian coast and raises the temperature of Alaska. तो ये अल्टीमेटली यही वाला पानी तो है जो आगे जा रहा है और ये फिर जाकर के अलास्का के टेम्परेचर को बढ़ा देता है। सिमिलर अगर हम लोग एक और यहाँ पे करंट देखने की कोशिश करें तो आप देख पाएंगे ये क्यूराइल करंट है, ये क्यूराइल करंट। नाउ यहाँ पर क्यूराइल करंट जो है जितना इस लैटिट्यूड पे शायद टेम्परेचर नहीं होना चाहिए था उससे भी कम कर देता है Kurile current, because Kurile current ऊपर से आ रहा है, पोलर रीजन से आ रहा है, तो ठंडे पानी को नीचे लेकर आ रहा है। उस केस में क्या होता है, temperature of the eastern coast of the Siberia becomes low due to the cold Kurile current. So yes, again we can say कि देखिए ओशियानिक करंट्स भी आपके टेम्परेचर को डिटरमाइन करवाते हैं। और ये अगेन ये मेजर फैक्टर्स हैं, कुछ कुछ छोटे मोटे फैक्टर्स भी हैं जो कि टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन में रोल प्ले करते हैं। फॉर एग्जांपल कुछ लोकल वेदर कंडीशंस हो गए, जैसे साइक्लोन वगैरह में आपका टेम्परेचर सडनली बढ़ जाता है, बट ये लोकल वेदर कंडीशंस लोकली ही टेम्परेचर को अफेक्ट करते हैं, ये ग्लोबल लेवल पे देखने को नहीं मिलते हैं। Similarly relationship with the salinity of sea water. So for example मान लीजिए कि मेरे पास दो तरह का सी वाटर है, ये वाला पानी है और ये वाला पानी है। तो यहाँ पर ये आपका जो सी वाटर, एक में शायद नमक का कंटेंट ज़्यादा है, एक में सैलिनिटी ज़्यादा है, एक में सैलिनिटी जो है वो कम है। दोनों में आप देख लीजिए कि टेम्परेचर का क्या इंपैक्ट पड़ेगा। जिसमें सैलिनिटी जो है कम होगी उसमें इवेपोरेशन ज़्यादा होने की पॉसिबिलिटी हो सकती है, जिसमें सैलिनिटी ज़्यादा होगी उसमें इवेपोरेशन कम होने की पॉसिबिलिटी हो सकती है। सो ये वाले फैक्टर्स भी रोल प्ले करते हैं, लेकिन बहुत बड़े लेवल पे रोल प्ले नहीं करते एज मच एज जो आपके ओशानिक करंट्स या फिर विंड सिस्टम्स या फिर, अ, लैंड वाटर का डिस्ट्रीब्यूशन या फिर लैटिट्यूड। सबसे इंपॉर्टेंट अभी भी लैटिट्यूड ही है, लेकिन ये वाले फैक्टर्स भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। उसके बाद ये कुछ छोटे मोटे फैक्टर्स भी यहाँ पर कभी कभार रोल प्ले कर देते हैं। कीपिंग दिस इन माइंड, अब हमें समझना है कि बेसिकली जो टेम्परेचर ऑफ ओशियानिक वाटर है उसका डिस्ट्रीब्यूशनल पैटर्न को स्टडी दो तरीके से किया जाता है। पहला जो कि इजी है Horizontal डिस्ट्रीब्यूशन, दूसरा जो कि थोड़ा सा ट्रिकी है vertical distribution. देखिए ये आपका ओशन, मैंने बताया this is your oceanic surface. अब दोस्तों ओशियानिक केवल सरफेस तो नहीं है, ओशन की गहराई भी है, आप लोग देख सकते हैं ये जो ओशन की गहराई है। अब एक तो ये वाला पार्ट जो है ओशियानिक सरफेस, इसमें हमें स्टडी करना है कि बेसिकली जो ओशन का सरफेस है उसमें अगर आप देखेंगे तो जीरो डिग्री पे ओशन के सरफेस का क्या टेम्परेचर है, पचास डिग्री पे क्या टेम्परेचर है, उसके बाद नब्बे डिग्री पे क्या टेम्परेचर है। सिमिलरली हमें नीचे भी स्टडी करना है, लेकिन हमें यह भी स्टडी करना है कि जीरो डिग्री पे ओशन के सरफेस का क्या टेम्परेचर है और ओशन की गहराई का क्या टेम्परेचर है। मतलब कि मैं इक्वेटर पे ही आकर खड़ा हो गया हूं और मुझे देखना है कि ये आपका सरफेस मीन सी लेवल है और मीन सी लेवल के नीचे जाते हुए मुझे 200 मीटर पे टेम्परेचर पता करना है, 200 मीटर की गहराई पे, मुझे 1000 मीटर की गहराई पे टेम्परेचर पता करना है। तो ये दोनों तरह की स्टडी है जो कि हम लोग ओशियानिक वाटर में स्टडी करते हैं। This is the temperature of surface water at different latitudes and this is the temperature of surface water to the bottom. ये एक सिंगल लैटिट्यूड पे हम कैसे देख सकते हैं, ये भी हमें अलग-अलग लैटिट्यूड्स के लिए देखना है कि 0 डिग्री पे वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, 50 डिग्री पे वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, 90 डिग्री पे वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, ये भी हमें स्टडी करना है। पहले हम लोग Horizontal डिस्ट्रीब्यूशन को समझ लेते हैं। देखिए, जो एवरेज टेम्परेचर होता है surface water of the oceans का, वो अप्रॉक्सीमेटली 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास देखने को मिल जाता है, जो कि हमें इक्वेटर के आसपास देखने को मिलता है। ये धीरे-धीरे जब आप पोल्स की तरफ जाएंगे तो ऑब्वियसली क्योंकि सोलर इंसोलेशन कम होती रहती है तो ऑब्वियसली आपका टेम्परेचर गिर, गिरना स्टार्ट हो जाएगा। इसका एक रेट है, टेम्परेचर डिक्रीज का एक रेट है जो कि अप्रॉक्सीमेटली 0.5 डिग्री सेल्सियस पर लैटिट्यूड के हिसाब से आपका टेम्परेचर गिरना शुरू कर देता है। The average temperature is around 22 degree Celsius at 20 degree latitude, 14 degree Celsius at 40 degree और पोल्स के आसपास पहुंच जाएंगे तो 0 डिग्री सेल्सियस के आसपास देखने को मिल जाता है। इसकी फोटो हमने यहाँ पे नहीं बनाई है। अगर आप वर्ल्ड मैप को इस तरीके से ड्रॉ कर लें तो बेसिकली आप देख पाएंगे कि यहाँ पर ये 0 डिग्री है तो यहाँ पे 27 डिग्री है, थोड़ा ऊपर, थोड़ा ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर फिर आपको 20 डिग्री देखने को मिलेगा, थोड़ा और ऊपर जाएंगे 14 डिग्री देखने को मिलेगा और बिल्कुल आप 90 डिग्री पे पहुंच जाएंगे तो 0 डिग्री देखने को मिलेगा। In fact there are places जहां पर आपको टेम्परेचर 0 से भी कम देखने को मिलेगा बिकॉज पानी जो है वो बेसिकली जम चुका है। आर्कटिक सर्कल के पास जाएंगे तो पानी सरफेस पे जम चुका होता है, वो आपको बड़े-बड़े बर्फ के टुकड़े देखने को मिलते हैं। तो that is not exactly 0 degree Celsius, वो 0 डिग्री सेल्सियस से भी कम हो जाता है। नाउ इस it is not so simple, इसमें हमें थोड़ा सा और भी देखना पड़ेगा। होता क्या है कि हमने आपको पहले भी बताया था कि unequal distribution of land and water की वजह से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के केस में बेसिकली ओशंस का जो टेम्परेचर है हॉरिजॉन्टली भी वो ज्यादा है। The oceans in the northern hemisphere record relatively higher temperature as compare to the northern hemisphere because of the unequal distribution of land and water. वही वाली फोटो जो हमने आपको यहाँ दिखाई थी, ये देखिए यहाँ पर आपका जो, अ, लैंड एरिया है वो काफी ज्यादा है, ओशन एरिया कम है, जिसकी वजह से आपको बेसिकली ज्यादा टेम्परेचर देखने को मिल जाता है। Now the highest temperature is not recorded at the equator but slightly towards north of it. ऐसा इसलिए होता है बिकॉज इक्वेटर पे हमें काफी बारिश देखने को मिलती रहती है, जिसकी वजह से हाईएस्ट टेम्परेचर हमें इक्वेटर पे नहीं बल्कि हल्का सा ऊपर देखने को मिलता है। तो ये एक छोटा सा ट्रिवियल फैक्ट है, इसको ध्यान रख लीजिए कि हाईएस्ट टेम्परेचर इक्वेटर पे नहीं हल्का सा उसके नॉर्थ में देखने को मिलता है। ठीक है, इसके अलावा Horizontal डिस्ट्रीब्यूशन में हमें कभी-कभी चेंजेस भी देखने को मिलते हैं। मैं आपको दिखाता हूं बड़ा इंटरेस्टिंग सा फिनोमेना। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि ये आपका इक्वेटर है, यहाँ पे इक्वेटर है, इंडिया के जस्ट नीचे आपका इक्वेटर जा रहा है, ठीक है दोस्तों। ये वाला एरिया आप जानते होंगे, this is the Red Sea area. ये आप जानते हैं कि ये अरेबियन सी का एरिया है। नाउ ये रेड सी और Arabian Sea, can we agree कि ये सेम लैटिट्यूड में है? लेकिन आपको जानकर काफी हैरानी होगी कि इवन दो ये सेम लैटिट्यूड पर हैं, लेकिन इनका जो सी सरफेस का टेम्परेचर है वो ये अगर मैं टी वन मान लूं और ये अगर मैं टी टू मान लूं तो टी वन जो है this is higher as compare to T two. T one जो है it is higher as compare to T two. क्यों? बिकॉज जो रेड सी वाला है ये दोस्तों एनक्लोज्ड एरिया है, जिसकी वजह से ये आसपास इसके बहुत सारा लैंड सरफेस देखने को मिलता है, जिसकी वजह से अब लैंड सरफेस का टेम्परेचर बढ़ेगा तो अकॉर्डिंगली रेड सी का टेम्परेचर भी बढ़ जाएगा। लेकिन अरेबियन सी के आसपास का इलाका जो है वो काफी ज्यादा खुला इलाका है, ओपन एरिया है, जिसकी वजह से उतना टेम्परेचर यहाँ पे गर्म नहीं होता है। Therefore T one is much higher as compare to T two. यही देखिए, रिलेटिवली स्मॉल सीज और गल्फ्स जो कि लो लैटिट्यूड्स में होते हैं, they have high temperature than open and big seas, ठीक है। For example Red Sea has higher temperature. Similarly अगर हम लोग थोड़ा ऊपर चले जाते हैं, ये देखिए अब हम काफी ऊपर आ गए हैं। ये आपका यहाँ पे हम क्या दिखाना चाहते हैं, ये सेम लैटिट्यूड पे हमें दो चीजें देखने को मिल रही हैं। ये है दोस्तों गल्फ रीगा, ये गल्फ रीगा है यहाँ पर, जहां पर आपको ये देखने को मिलती है ना, ये बाल्टिक स्टेट्स देखने को मिलती हैं, यहाँ पर गल्फ रीगा है और यहाँ पर आपको नॉर्थ सी देखने को मिलती है। गल्फ रीगा और नॉर्थ सी के केस में अगर मैं ये कहूं कि ये टी वन है और ये दोस्तों टी टू है, तो टी वन जो है this is basically higher as compare to T two. Now यहां पे टेम्परेचर कम होना चाहिए बिकॉज हम लोग लैटिट्यूड के हिसाब से काफी ऊपर आ गए हैं, लेकिन टी टू के केस में टेम्परेचर जो है वो ज्यादा कम हो जाता है as compare to T one. T two के केस में टेम्परेचर ज्यादा कम हो जाता है। Gulf Riga has lower temperature, क्यों? Because again it is surrounded by land, ये सारा आसपास लैंड है, तो लैंड ज्यादा ठंडी हो जाती है तो फिर अपने पानी को भी ज्यादा ठंडा कर देती है। नॉर्थ सी के केस में खुला एरिया है, खुला इलाका है, जिसकी वजह से उसका टेम्परेचर उतना ज्यादा ठंडा नहीं हो पाता है। तो बेसिकली Horizontal में एक तो हमने सिंपल सा पैटर्न देखा कि देखिए अगर आप नीचे से ऊपर जाएंगे लैटिट्यूड वाइज तो बेसिकली आपका टेम्परेचर कम होता जाता है, लेकिन कभी-कभार हमें ये वाले एक्सेप्शंस देखने को मिल जाते हैं कि बेसिकली सेम लैटिट्यूड पे भी लो लैटिट्यूड्स में अगर कोई एनक्लोज्ड एरिया है तो उसका टेम्परेचर ज्यादा होगा, हाई लैटिट्यूड में अगर कोई एनक्लोज्ड एरिया है उसका टेम्परेचर हमें कम देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट बात आती है वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन की। Horizontal में केवल इतना ही था, वर्टिकल की बात आती है तो देखिए वर्टिकल में हमें दो तीन चीजों को समझना है। यहां पर बेसिकली क्या होता है कि for the study of vertical distribution we can divide the ocean into two parts. मतलब कि अगर मैं आपके लिए ये दिखाऊं कि ये अगेन आपका धरती का गोला है दोस्तों, ये जीरो डिग्री है, तो वर्टिकल के केस में क्या होता है, लो और मिड लैटिट्यूड तक तो, यहां तक तो आपका जो वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन है वो एक रूल फॉलो करता है, और जो ये वाला एरिया है यानी कि हाई लैटिट्यूड वाला एरिया, यहां पर दूसरा रूल फॉलो होता है।
सो, इसीलिए दो हिस्सों में बांटा गया है, low and mid latitude oceans, high latitude oceans. Temperature of oceans over low and mid latitudes को स्टडी करने के लिए एक थ्री लेयर सिस्टम है। यही वाला जो पार्ट है थोड़ा सा पेचीदा है, मतलब कि जो इतना एरिया है ना लो एंड मिड लैटिट्यूड का, इसको स्टडी करने के लिए एक थ्री लेयर सिस्टम को डिवाइस किया गया है। वो थ्री लेयर सिस्टम क्या चीज है? थ्री लेयर सिस्टम की जो फर्स्ट लेयर है इसमें क्या होता है, इसमें जो टॉप लेयर है वार्म ओशियानिक वाटर की, ये अप्रॉक्सीमेटली 300 से 500 मीटर थिक होती है। कहीं पे 300 मीटर है, कहीं पे 200 भी होती है, कहीं पे 400, 450, 500 तक भी चली जाती है। और इसमें आपको टेम्परेचर 20 से 25 देखने को मिलता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूं, ये दोस्तों ओशन का सरफेस है, ये ओशन का सरफेस है, यहाँ पर आपकी सूरज की किरणें डायरेक्टली पड़ रही हैं, ये ओशन के सरफेस पे सूरज की किरणें डायरेक्टली पड़ रही हैं। तो देखिए ये यहाँ तक इवन जो पानी 200-400 मीटर तक जो पानी होता है वहां तक तो ओशन आपको सूरज की किरणों का इंपैक्ट देखने को मिलता रहता है। इसी को कहा जा रहा है फर्स्ट लेयर। ये आपकी क्या है, फर्स्ट लेयर है। That is between 20 and 25 degree Celsius आपको टेम्परेचर देखने को मिल जाता है। लेकिन सेकेंड लेयर में क्या होता है, ये देखिए यहां पर आप देख पाएंगे दिस इज अप्रॉक्सीमेटली 400 मीटर के आसपास का है, ये जनरल हम लोग आपको दिखा रहे हैं। लेकिन 400 मीटर के बाद सडनली क्या होता है, एक एरिया आता है जिसको कि कहा जाता है थर्मोक्लाइन। आप थर्मोक्लाइन में देखिए कि ये एक मीन लिया हुआ है अप्रॉक्सीमेटली 22 डिग्री के आसपास से। 22 डिग्री से टेम्परेचर सडनली कम होते होते 4-5 डिग्री पे आ जाता है। ये वाला एरिया, इसे कहा जाता है thermocline. This area is basically called as the area of thermocline. यहां पे हमें सडन डिक्लाइन देखने को मिलता है। The second layer called the thermocline layer lies below the first layer, characterized by rapid decrease in temperature with increasing depth. The thermocline is 300 to 1000 meter thick. ये सेकेंड लेयर है। और थर्ड लेयर तो इतनी ठंडी हो जाती है कि उसके बाद आपको टेम्परेचर में ज्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं। फिर भले आप कितना भी चले जाइए नीचे, 4500 मीटर तक भी आपको ज्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं। आप देख सकते हैं कि ये वाली जो लाइन है इसका ग्रेडियंट कितना कम है, ये वाली लाइन का जो ग्रेडियंट है कितना ज्यादा है। ये वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टेम्परेचर हमें देखने को मिलता है लो लैटिट्यूड्स में एंड मिड लैटिट्यूड्स में। यहां पर हम लोग देखते हैं थ्री लेयर सिस्टम। ध्यान रखिए थर्मोक्लाइन का जो यूनिक कॉन्सेप्ट है वो केवल इन्हीं लो और मिड लैटिट्यूड्स पे काम करता है। इसके बाद हाई लैटिट्यूड्स की बात करें, वहां पर कहानी काफी सिंपल है। हाई लैटिट्यूड्स पे जो सरफेस का टेम्परेचर है वही आपको 0 डिग्री सेल्सियस देखने को मिलता है। हमने पहले भी पढ़ रखा है, वहां पर वैसे ही इंसुलेशन नहीं है, सरफेस पे केवल 0 डिग्री सेल्सियस के आसपास का टेम्परेचर देखने को मिल रहा है। जब सरफेस पे ही 0 डिग्री है तो change of temperature with depth is very very less, इसीलिए वहां पर एक ही लेयर होती है कोल्ड वाटर की from the ocean surface to the deep ocean floor. मतलब कि वहां पर अगर आपका सरफेस का 0 है तो नीचे भी 0 ही है, है ना, नीचे भी 0 ही है।
ये पूरा आपको सिंगल लेयर देखने को मिलती है, एंटायरली जीरो डिग्री सेल्सियस ही आपको पूरे वहां पर वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिल जाता है। ये कहानी है Horizontal एंड vertical distribution की। इसको आपके लिए थोड़ा सम अप कर देता हूं वेरी वेरी सिंपली। ये दोस्तों अगर Horizontal डिस्ट्रीब्यूशन है तो यहां पर क्या होता है कि लैटिट्यूड के हिसाब से अगर ये आपका धरती का गोला है तो यहां पर जीरो डिग्री से जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे आपका टेम्परेचर जो है वो कम होता जाएगा। एक्सेप्शंस क्या हैं? एक्सेप्शंस बेसिकली दो हैं, ठीक है, कि अगर आप लो लैटिट्यूड्स की बात करते हैं तो एनक्लोज्ड एरिया में टेम्परेचर जो है वो हाई देखने को मिलेगा। अगर आप हाई लैटिट्यूड्स की बात करते हैं तो एनक्लोज्ड एरिया में टेम्परेचर लो देखने को मिलेगा। ये हमने Horizontal में देखा। अगर हम लोग वर्टिकल की बात करते हैं तो यहां पर आप चीजों को दो हिस्सों में बांट सकते हैं, low latitude and middle latitude और उसके बाद हाई लैटिट्यूड। जो तो आपका लो लैटिट्यूड और मिडल लैटिट्यूड है, यहां पर आप लोग स्टडी करते हैं थ्री लेयर सिस्टम के हिसाब से, ठीक है। और जो हाई लैटिट्यूड है यहां पर आपको केवल एक सिंगल लेयर मिल जाती है। और थ्री लेयर सिस्टम में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? That is the thermocline layer. That's it. यही है इस पूरे के पूरे लेक्चर की समरी जो कि आपको समझनी है। इन केस क्वेश्चन आता है, मेंस में आने की संभावना बहुत ज्यादा रहती है कि Horizontal vertical distribution कैसे है, तो ये आपकी Horizontal vertical distribution देखने को मिल जाती है। उम्मीद करता हूं कि आपको कोई डाउट नहीं होगी। फिर भी कोई डाउट है तो आप लोग टेलीग्राम चैनल पर भी पूछ सकते हैं और आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। मैं अगले लेक्चर में उस डाउट को एड्रेस कर लूंगा। इसी के साथ दोस्तों इस लेक्चर को करते हैं समाप्त। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि सीसैट के कोर्सेज भी हमारे हमने आपके लिए चलाए हैं और सेपरेट एनसीईआरटी कोर्सेज भी चलाए हुए हैं। आप इनमें जाकर के एनरोल कर सकते हैं using the coupon code ANIUPSC। इसके अलावा टेस्ट सीरीज भी हमने आपके लिए चलाई है, उसको भी जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.